नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने आईपीएल 2021 की तारीखों का ऐलान कर दिया है। आईपीएल के चौदहवें सीजन की शुरुआत 9 अप्रैल से होगी, जबकि इसका समापन यानी फाइनल मुकाबला 30 मई को खेला जाएगा। आईपीएल का पहला मैच 9 अप्रैल को चेन्नई में खेला जाएगा, जबकि फाइनल मुकाबला 30 मई को Ahmedabad के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की रविवार को हुई बैठक में सीजन की तारीखों का ऐलान कर दिया गया। साथ ही इस बार कुल छह वेन्यू पर सारे मुकाबले खेले जाएंगे। इनमें Ahmedabad, Bengaluru, चेन्नई, दिल्ली, मुंबई और Kolkata शामिल है। 9 अप्रैल को चेन्नई में जो मुकाबला खेला जाएगा वो रोहित शर्मा की कप्तानी वाली मुंबई इंडियंस और विराट कोहली की कप्तानी वाली रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच होगा। आईपीएल के चौथे सीजन के सारे प्लेऑफ मुकाबले और फाइनल मुकाबला Ahmedabad के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। इस बार लीग स्टेज में सभी टीमें चार वेन्यू पर अपने अपने मैच खेलेंगे और छप्पन लीग मैचों में चेन्नई, मुंबई, Kolkata और Bengaluru में 10-10 मैच आयोजित किए जाएंगे, जबकि Ahmedabad और दिल्ली में 8-8 लीग मैचों का आयोजन किया जाएगा। यहां पर गौर करने वाली बात यह है कि सभी मुकाबले न्यूट्रल वेन्यू पर ही खेले जाएंगे और कोई भी टीम अपने घर पर मैच नहीं खेलेगी। सभी टीमें छह वेन्यू में से चार पर अपने लीग मैच खेलेगी। इस सीजन में 11 दिन ऐसा होगा जब दिन में दो दो मैच खेले जाएंगे। जिस दिन दो मुकाबले होंगे उस दिन दोपहर का मैच साढ़े तीन बजे से शुरू होगा, जबकि रात का मैच साढ़े सात बजे से शुरू होगा। तीन बार की चैंपियन Chennai Super Kings के लिए पिछला सीजन बेहद खराब रहा था। टीम पहली बार प्लेऑफ में क्वालिफाई नहीं कर पाई थी। टीम के कॉम्बिनेशन से लेकर खिलाड़ियों के प्रदर्शन पर भी काफी सवाल उठे थे, लेकिन अब एक बार फिर चेन्नई की टीम धोनी की कप्तानी में मैदान में उतरने के लिए तैयार है। इस बार चेन्नई अपने अभियान का आगाज दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ करेगा। चेन्नई अपना पहला मैच 10 अप्रैल को खेलेगा मुंबई में। तो चलिए जानते हैं चेन्नई की टीम का पूरा शेड्यूल। चेन्नई 10 अप्रैल को दिल्ली कैपिटल्स के साथ मुंबई में भिड़ेगी। ये मुकाबला डे नाइट है। इसके बाद 16 अप्रैल को पंजाब किंग्स के साथ चेन्नई की टीम मुंबई में ही भिड़ेगी। इसके बाद चेन्नई की टीम राजस्थान रॉयल्स के साथ 19 अप्रैल को भिड़ेगी। वहीं 21 अप्रैल को CSK की टीम KKR से भिड़ेगी। इसके बाद चेन्नई के मैच 25 अप्रैल को है, जब टीम RCB के साथ मुंबई में ही भिड़ेगी। आपको बता दें, इसके बाद 28 अप्रैल को CSK और SRH के बीच मुकाबला दिल्ली में खेला जाएगा। वहीं 1 मई को मुंबई इंडियंस और CSK के बीच मुकाबला दिल्ली में होगा। इसके बाद 5 मई को राजस्थान रॉयल्स और CSK के बीच मुकाबला दिल्ली में होगा। वहीं SRH के साथ 7 मई को CSK की टीम भिड़ेगी। 9 मई को पंजाब किंग्स के साथ एक बार फिर Bengaluru में मुकाबला होगा। वहीं 12 मई को Kolkata नाइट राइडर्स के साथ टीम Bengaluru में भिड़ेगी। 16 मई को CSK की टीम मुंबई इंडियंस के साथ Bengaluru में भिड़ेगी। वहीं 21 मई को दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ Kolkata में मुकाबला होगा। वहीं CSK लीग मैचों का अपना आखिरी मुकाबला RCB के खिलाफ Kolkata में मुकाबला 23 मई को खेलेगी। तो ये थी CSK के पूरी शेड्यूल की जानकारी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।